की जंग वो नहीं जीत पाएगा इसी वज़े से अमेरिका पश्टिम एशिया से अपना बुर्या बिस्तर समेट रहा है यह रपोर्ट देखें इरान के वार गेम का पूरा प्लान सामने आ गया है युद्ध के सब्तर दिन बाद पता चल गया है कि खुद इरान ने इस्रेल और अमेरिका के खलाव अपनी रणनीटी से परदा उठाया है इरान ने बता दिया है कि उसका अकलवार क्या होगा, कहां होगा और कब होगा इरान ये तो पहले ही कह चुका है कि पश्यमेशया में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है ऐसा धमाका जो कया मतला देगा, जो सब कुछ मिट्टी में मिला देगा जिसे ना इस्रेल रोग पाएगा, ना अमेरिका पर अब इरान ने जो कहा है, उसने अमेरिका और इस्रेल की सांस हलक मिला दी है इरान की सेना की ब्रांच, IRGC, यानि इस्लामिक रिवलुशनली गार्ड, कोर के प्रमुक ने पूरी दुनिया के सामने सीना ठोक कर साफ साफ कहा है कि घाजा की लड़ाई तो बहुत शोटी है, इरान का मकसर इस्रेल को बहुत बड़ी जंग में घसीटने का है इतनी बड़ी और पेचीदा जंग, जिससे इस्रेल और उसका दोस्त अमेरिका जितना बाहर निकलने की कोशिश करें उतना ही डलदल की तरफ फंसते चले चाएं इरान के इस वार गेम में तो घाजा बस एक शुरवाती पॉइंट है इरान की साजिशों का जाल गाजा से शुरू होकर इसरेल के पड़ोसी देशों लेबना, सीरिया, इराक और इसरेल के दक्षन में मीलो दूर बसे यमन तक फैला हुआ है इरान गाजा में तो हमास के पीछे खड़ा ही है वो लेबनान में चरमपंथी संगटन हेजबॉला से भी इसरेल पर हमला करवा रहा है और इसरेल के दूसरे पड़ोसी देश, सीरिया में तो खुद इरान मौजूद है उसने वहां से इसरेल को गेर रखा है सीरिया और इसरेल के बीच भी आए दिन हवाई हमलों के खबरे आ रही है और कुछ वक्त पहले इस लड़ाई में ताजा एंट्री होई है यमन के हूथी विद्रोहियों की अमेरिका ने अपने अरक्राफ्ट करियर, लड़ाको विमार और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पश्चन एशिया में तानात किये तो इरान ने यमन में अपने समर्थन वाले हूथी विद्रोहियों को इसरेल के पीछे छोड़ दिया गुथी विद्रोहिं, फिलिस्तीनियों का साथ देने के नाम पर इसरेल पर मिसाइल पर मिसाइल चोड़े जा रहे हैं गुथी विद्रोहियों ने तो यमन के बगल में मौजूद लाल सागर को भी जंग का अकाड़ा बना दिया है वो वहाँ से गुजरने वाले हर जहाज पर हमले कर रहे हैं हूथी विद्रोहियों ने कसम खाई है कि जब तक इसरैल गाजा में शांत नहीं होगा तब तक लाल सागर से उसका एक जहाज नहीं निकलेगा खुथी लड़ाके लाल सागर में इतने हमले कर रहे हैं कि खौफ के मारे जहाज कम्पनियों ने वो रूट पकड़ने से ही तोबा कर ली है इस वज़े से एशिया से युरॉप और युरॉप से एशिया जाने वाले पानी के जहाजों को पूरे के पूरे अफ्रीकी महात्वीब का लंबा चोड़ा चक्कर लगाना पड़ रहा है जिससे सफर महंगा हो रहा है और पूरी दुनिया पर उसका असर पड़ने लगा है इसलिए अमेरिका और ब्रिटन जैसे उसके दोस्तों को लाल सागर की बहरेदारी करनी पड़ रही है हूथी वे द्रोहियों से लड़ने के लिए उन्हें अपने जंगी जहाज समंदर में उतारने पड़े हैं और एक दिन पहले तो हूथी वे द्रोहियों ने ड्रोन से ऐस असे ताबर तोड़ हमले किये कि अमेरिका और ब्रिटन ने लाल सागर में पंदरह ड्रोन मार के रहे हैं तो क्या इरान की चाल में फस गए हैं अमेरिका और एज्रेल अपने ताकत पर हथियारों और पैसे के दम पर घाजा की जंग लड़ रहे हैं मगर इरान की आया जेसी के हैड मेजर जनरल हुसेन सलामी ने तो तू कहा कि पश्य मेश्या की जंग ना बैसों से जीती जा सकती है ना हथियारों से उन्होंने अमेरिका पर बेहती खावार किया और पूछा कि क्या अफगानिस्तान पर कपज़ा अमेरिका को जीत दिला पाएगा क्या अमेरिका इराक में ठिक पाएगा क्या अमेरिका सीरिया में जीत पाया या उसने वहां सिर्फ पैसा पानी की तरह बहाया क्या अमेरिका क जो सवाल उठाये वो एहम है। अफगानिस्तान उसका सबसे ताजा उदारन है। अमेरिका ने वहां 20 साल तक अपनी सबसे लंबी जंग लड़ी। मगर दो दशकों में भी वो वहां से तालिबान का सफाया नहीं कर पाया। तो क्या इरान अमेरिका के अफगानिस्तान वाली गलती को उसके और इसरेल के खिलाफ अपना हथियार बनाना चाहता है। क्या खाजा को इसरेल के लिए अफगानिस्तान बना देगा इरान। चा इरान इस्राइल का वही हश्र करने वाला है जो एराक, अफगानिस्तान और सीरिया में अमेरिका का हुआ ये सवाल इसलिए क्योंकि जिस दूसरे विश्योत के बाद अमेरिका सुपर पावर पन करोब रहा उसके बाद वो मुश्किल से ही कोई एहम जंग जीता है अमेरिका के साथ मुश्किल ये है कि वो एक साथ दुनिया के अलग-अलग कोनों में कई मोर्चों पर लड़ रहा है और जैपूर से बड़े कावर आपको पता दे जेजेयम यानिकी जल जीवन मिशन में ब्रस्टाचार का महा बड़ा कुलासा हुआ है एन जेजेयम की रिपोर्ट में बड़े ब्रस्टाचार का कुलासा हुआ है एन जेजेयम की तीम ने की थी मामले की जांज रिपोर्ट में ब्रस्टाचार और आणियमे तताओं से परदा फास हुआ है बेहत घटिया गुरुवत्ता सामागरी लगाये जाने का खुलासा हुआ केंद्र की थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन्स के निर्देशों की धज्जिया उड़ी है बड़ी खबर आपको बता रहें बीच में जैपुर से बड़ी खबर जैजेएम के कारियों में कई चौकारे वाले खुलासे प्लानिंग और डिजाइनिंग की सामने आई है डी पी आर में भी ब्रस्टा चार घटिया क्वालिटी के लगाए गए प्लास्टिक पाइप बिना लाब टेस्ट के ही ये घटिया पाइप लगाए गए ठेकेदारों को रंगीन बिलो का नियम के खिलाब भुपतान किया गया है जहां स्रिपोर्टर में भारी आने मताओ का एक बड़ा खुलासा हुआ है एक महा भ्रस्टा चार का पोल अब सामने आ गया है राकेश अब बिल्कु देखे जिस तरीके से न्यूच 18 लगातार जल जीवन मिसन में भ्रस्टा चार के मामले उजागर करता रहा है उसके बाद राश्टिय जल जीवन मिसन जो केंदर सरकार की एक बहुत बड़ी एजेंसी है उसने इस जल जीवन मिसन के कारियों की अचार हुआ है यहां तक कि जहां पर जो इस्टील के पाइप लगने थे उन पाइपों की जगे प्लास्टिक के पाइप लगाए गए और चोकाने वाली बात यह है कि इस प्लास्टिक के पाइपों की गुर्वत्ता भी जास नहीं की गई और रनिंग विलो का ही ठेकेदार को भुकतान कर दिया गया यानि जहां पाइप जो लोहे का android लगबग्ड़ से से ढही दो अजै का का एक अगर पाइप मनें हम तो वह उस पाइप की जगे एक बेड़ से रुपए का फैक लग उसकी जाच के बिना ही बुक्तांग किये गए ही जो एक हमेशा डिजाइन और जो अप्रॉल का जो एक कंसप्ट होता है ड्राइंग डिजाइन उसकी बिना अप्रॉल के ही निरमान कायरिस रू किये गए यानि जो नीव रखी गई जल जीवन मिसन के कारियों की उनमें भी प्रश्टाचार सामने आया है जल जीवन मिसन के कारियों के लिए NJ जीम की टीम ने राजस्थान के कई जिलों का दोरा किया उन तमाम जिलों में जब जाच की गई तो ये सामने आया है कि रश्टा चार में सिर्फ ठेकदारी सामिल नहीं थे बलकि जलदाए विभाग के उच अधिकारी भी सामिल थे जो कि जिस तरीके से भुक्तान किया गया है कारियों का वहाँ पर थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन के दिसा निर्देश जो है केंद्रिय जलसक्ती मंतराले ने जारी किये थे और थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन के बाद ही इन विलों का भुक्तान होना था लेकिन यहां थेकेदारों को दिलो का भुक्तान किया है इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जिन फर्मों को ब्लैक लिस्ट होना चाहिए था एंजे जिम की टीम ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि ऐसे थेकेदारों के को जो विभाग के अधिकारी और समझने अगेंशिया हैं उन्हों ने जो है कहीं न कहीं बचाया है और उनके साथ उनकी मिली भकत सनलिपता भी सामने आई है जो पाइप लगाए गए है डियाई पाइप और जो एस्टीपी पाइप है उन पाइपों के लिए जो फैक्टरी के दिसा निर्देश थे कि क्या कुछ वहाँ पर होना चीए था कि निर्मान साग्री में तो बिल्कुल ही नहीं पाइप लिए इसका मतलब यह है कि इतना बड़ा बड़े सीमा पर ब्रस्टाचार और किया गया है और इसलिए जब बारिश या मौसम खराब होता है तो जीवन लोगों के अस्तिवेस्त हो जाते सरकों पर पानी जल भराव की स तमस्या आने लगती है बहुत बहुत शुक्रिया राकेश तमाम जानकारी देने के लिए इस खबर पर तुझेजिया में महाप्रस्टाचार का महाकुलासा हुआ है नैशनल यानि की केंद्र जल जीवल मिशन ने